आज़ बिल्लाहिमेन शयत्वानिर वजीम बिस्मिल्लाहिर रुख्मानिर रहीम असलाम लेकुम दोस्तों उमीद है आप लोग खेरियत से होंगे और मुफिन भाई के चैनल वी ट्रीपल एफ विर्चुल स्टूरेंट सपोर्ट सर्विसे से सीख रहे होंगे दोस्तों जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताके मेरी हर आने वाले वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके और आप मेरी वीडियो से सीख सके दोस्तों मेरी जितनी भी वीडियो असाइन्म to computing की जो हमारी assignment number 3 आई हुई है उस हावाले से है तो आईए हम लोग अपनी assignment का जो requirement है सबसे पहले उसको देखते हैं कि वो requirements क्या है requirements कुछ इस तरीके से हैं you are required to create currency converter web page which can be used to convert input value पाकिस्तानी रुपी into dollar यान one real and dinar कि हमने currency converter बनाना है that can be converted Pakistani rupees into five different other currencies like dollar, yen, one real and dinar अब पांच अलग किसम की currencies के अंदर convert करें आगे उसकी कुछ guidelines हैं मतलब उस converter की वो क्या है you are required to create currency converter web page हमने web page बनाना है which take value from the user in पाकिस्तानी रुपी जो पाकिस्तानी रुपी के अंदर user फे value ले and convert into dollar yen, one real and dinar और फिर उनको मतलब इन फावी करनफीव के अंदर convert करें create a button label as convert हमने एक button बनाना है जिसका नाम हमने convert रखना है on mouse click event function on mouse click event function के ऊपर converter should be called to convert पाकिस्तानी करनफी इन्ट अदर करनफीव और जब हम उस button के ऊपर क्लिक करें या mouse को फेले कर जाएं तो वह सारी करनफीव के अंदर convert कर दे welcome to online currency converter text should be moving from right to left और हमारा जो text वो right to left move करना चाहिए you are required to include all the text boxes label and button should be bought as shown in the sample output हमने जिफ्टरा जहां पे जो जी वी हैं वहीं पे show कर दी है you are required to change the background color other than white on your web page हमने white color के इलावा कोई और color यूज़ करना है create another button label as reset form clear the text values जो हमने currencies convert की है जब हम reset के button पे click करें तो वो सारी reset होनी चाहिए और form जो है वो बिल्कुल blank हो जाना चाहिए you are required to use table for that item of web will be show in the arranged form हम table का tag use कर सकते हैं to align the text and other things उनको align करने के लिए if the value is greater than zero then the web page will be show the converted values dollar yen one real and dinar in the given text box is shown in the sample output if the value is less than the zero is entered in pakistani rupees tech box converted button is clicked and alert shown through window alert window dot alert as वाकला अगर हमारी value zero फिलाइस होगी तो इस तरह की एक window हमारे सामने अपियर होए जिसके इंदर लिखा हुए enter value greater than zero कि आप जो है greater than zero की value enter करें तो convert rupees into other currency you have to use the following currency values वन डॉलर जो है वह 158.93 रूपीज का है वन यें जो है वो तीव शरिया 12 रूपीज का है वन वोन जो है वो जो है वो बैलिफ शरिया 37 रूपीज का है एक दिनार जो है वो पांच वाइस चारिया 21 रूपीज का है इसे तरह सेंपल आउटपूट कलर स्कीम में भी हॉसी और ऑन च्वाइस हम कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं जी अपनी मर्जी के मताबिक यह हमारे सामने इसकी यह आउटपूट है जो हमें नज़र आ रही है कि यह करंसी है इसके सामने एक फील्ड है फिर वो कन्वर्ट का बटन है और फिर यह सारी वो चीबें जो कन्वर्ट करनी है और रीफट फॉर्म का बटन है और फिर निचीज यह लिखावाई यूग कन प्रेफ कर सकते हैं अब क्लिकिंग और इफट फॉर्म बटन के उपर क्लिक करके दोस्तों यह थी हमारी इस अफ़ाइनमेंट की रिक्वाइर्मेंट तो चले हम इसके फिलूशन की तरफ चलते हैं फिलूशन की तरफ चलने पहले मैं आपको बता दूँ किस फॉर्फ ऑल मैंने जो है इस फ़ाइनमेंट को तीरी फ़में तक्सीम किया पहले मैं आपको एस्टेमल का कोड इखाऊंगा क्या आपने हैं कैसे करना है और यह बहुत पहले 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 हैं आपको यह सारी चीज़ लाइव करके दिखाऊंगा ताक्कि को कोई कन्फिजन बाकी नहीं रहें तो चले मैंने लिखा है तो HTML वही मैंने बता है boxes की गेम है HTML का एक box start किया head का एक box start किया title का उसके अंदर एक box start किया और यहां पर लिखती है मैंने अपना VUITMS 1504 00857 यहां पर आप अपना भी ID डाल सकते हो या CS101 assignment number 3 भी लिख सकते हो और आगे मैंने लिखती है VSS virtual student support services है यह मैंने जस्ट अपनी चुके मैं मैं खुद इसको बना रहा था तो इसलिए मैंने यहां पर VSS लिख दिया तो आप लोगों ने यहां पर नहीं लिखना है बलके अपना यहां पर ID या नेम लिखना है title के box को close किया और आगे मैंने लिख जावा code here अब head वाले portion के अंदर हमने जावा script का code लिखना है इसकी भी दो options है या तो आप head के अंदर लिख लें या आप बिल्कुल end के ओपर लिख सकते हैं जावा का code लेकिन बेहतर यही है कि आप जावा का code है वो आप head के अंदर ही लिखें ठीक है यहां पर मैंने head को close किया उसके बाद body body का busy color sky blue मैंने रखा है जो अपनी मर्वी फे हो टीचर ने कहा था कि white आपने नहीं रखना तो मैंने sky blue रखा है इसके बाद एक table start की table align center किया ताकि यह जो table है यह हमारा center layer line है जो इसका बाटर नहीं रखा ताकि यह फारा फिरफ color ही नज़र आए उसके बाद एक TR नई table row शुड़ की फिर एक TD उसके अंदर एक file बनाया style is equal to background color is equal to light green इसका जो color है है जहां पर यह currency converter लिखा हुआ है यहां पर हमारा जो background color है वो हमारा light green आना चाहिए उसके बाद h1 का tag यूज किया currency converter लिखा है h1 tag को close किया td को close किया और tr को भी close कर दिया तो इसके नतीजे में हमारी यह एक first row और एक first cell बन जाएगा उसके बाद एक नई टी आर लिए टेबल रो और उसके डीडी style is equal to यहां पर css को कोड यहीं पर बैंने include कर दिया background is equal to pink के इसका जो background color है वो pink आना चाहिए h3 welcome to online currency converter h3 को हमने close किया td को close किया और tr को close किया अब वो यह कहता था कि यहां पर वो moving text आना चाहिए तो यहां पर एक और tag यूज रहता है जिसको मर्क्यू क्या दिया है तो मर्क्यू का tag आप starting में लगा दीजिए और मर्क्यू का tag आप end पे लगा दीजिए तो आपका यह input field है और एक button है तो यह एक form बनाया है ताकि values गेट करके और फिर आगे उससे हमने functionality करते है जावास करीब code के साथ तो यहां पर मैंने form लिखा form का name जो है वो CUR underscore CUN मतलब currency converter रख दिया जी form का ना उसके बाद table लिखा align center ताकि टेबल जो हमारा align center हो जाए water is equal to one यह जो इसके बाहिर हमें water नवरा आ रहा है जैसे हमारी assignment के अंदर भी है तो वह हमने water लगाने के लिए water is equal to one कर दिया उसके बाद लिखा जी पाक करणसी है रुपीज ठीक है जी इसके आगे input field बनी है input is equal to text भी आप लेको text कर दें input id is equal to input currency उसके बाद type is equal to number हमने जो है input is equal to input type is equal to number यहां पर direct भी लिखा जा सकता है इसके बाद name है जी इस field का name हमने रख दिया जी रूपीज इसके बाद input type is equal to button है यहीं जैसे मैं दे निचली line के अंदर लिखाऊ input type is equal to button तो आप input type is equal to number रख सकते हैं उसके बाद name है जी इसका name हमने रखा जी convert क्योंकि हमें teacher ने भी कहा था कि इस button का नाम अपने convert रखना है और value भी इसकी convert जो हम value के अंदर लिखेंगे वो यहां पर print हो जाएगा उसके बाद है on click on click का हमने function call करना था जैसे हमें सर ने बताया था कि जब हम उसको पर on click करेंगे तो हमारी currency जो convert हो जाएगी on click एक variable ले लिया equals यहां पर currency converter के नाम का एक function call हो रहा है और इसके अंदर हम currency convert यह जो एक variable उपर हमने form का name रखा है उसको call कर रहे हैं कि form और dot values के उस form की जो values हैं वो इसके अंदर call हो जाए td को close किया और tr को close किया तो हमारे पास यह बन गया अब यह जो इसके अंदर function call हो रहा है currency convert का यह आगे चलके जावा स्क्रिप्ट के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि उसके function की definition क्या है next जो है हमने यह बनाना है यह बनाने के लिए देखें एक table row बनाएंगे उसके अंदर ID is equal to dollar हमने dollar की ID dollar डाल दिया ताकि इसकी values get करने हम ID के through करेंगे तो ID हमने इसका dollar रख दिया TD क्लोस किया TR क्लोस किया तो हमारे पास एक row बन गया इसके बाद DR शुरू किया TD yen लिखा जाइना लिखा और TD को क्लोस कर दिया उसके बाद TD एक और शुरू किया उसका हमने input ID is equal to yen रखा और TD को क्लोस किया और TR को क्लोस किया तो हमारे पास एक नही रो बन के yen वाली 1 बनाने के लिए TR एक नया शुरू किया TD लिखा उसके अंदर 1 लिखा कोरिया लिखा और TD को क्लोस कर दिया उसके बाद TD एक नया शुरू किया input type is equal to आप text भी input type is equal to सारी number रखनी है तो यहां पे input type is equal to numbers भी आप इनके साथ लिख सकते हो तो ID 1 लिखा और TD को क्लोस किया और DR को क्लोस किया इसके बाद TR लिखा एक लिया रिया दिया रिया लिखा साूदिया लिखा TD को क्लोस कर दिया इसके बाद हमने TD एक और लिखा input type is equal to number id is equal to real और td को close करके tr भी हमने close कर दिया तो रियाल वाली लाइन बन गई इसके बाद एक और tr लिया ठीक है जी उसके बाद td लिया इसके अंदर dinar लिखा, कोयत लिखा td को close कर दिया इसके बाद td लिखा input type is equal to number id is equal to dinar TD को close किया, TR को हमने close कर दिया, इसके बाद जी हमने क्या करना है, ये button बनाना है, अब ये देखें, ऊपर से तो आ रहे थे हमारे पास दो column, अब नीचे एक हो गया, तो इसके लिए हम call span यूज करते हैं, TR लिया, TD, call span 2, मतलब दो columns को मर्ज करते, input type is equal to reset, एक reset button चाहिए, name is equal to reset, हमने उसका नाम reset रखना है, value is equal to reset form, कि ये जो value होती है, ये basically यहां पर print हो रही होती है, तो वो हमने reset form रखना है, TD को close किया, TR को close किया, अब नीचे वाला जो लिखा हुआ है, you can press reset button for resetting the form, ये भी हमारा दो column को merge किया हुए, तो हमने एक नहीं दो शुरू की, और TD call span is equal to do किया, you can press reset button for resetting the form, TD को close किया, TR को close किया, इसी तरह हमने table को close किया, और form को close किया, तो दोस्तों यहां तक छो है, फिरफ हमारा HTML का code बनता है, इसके बाद मैं आपको java script का बताता हूँ, java script की यही 4-5 lines है, ये आप easily बिल्कुल write कर सकते हैं, script का एक tag यूज किया, script के tag को end पे हमने close किया, इसके अंदर हमने java script का code लिख रहा है, अब यहां पे हमने एक function call किया था, जहां पे हमने convert का button बनाया था, कि currency convert और आगे उसके अंदर form का name, currency convert.rupees.values, तो यहां पे वही पैसब से पहले function लिखा, currency convert और within bracket value number, और curly bracket के साथ if लगाया, currency con, के currency con, जो है, dot rupees.value is less than earned, equal to zero, अगर हमारी जो value वो वीडो है, के बराबर है, यह less than है, तो वो क्या करें, एक window.alert, हमें एक alert दिखाए, और उसके मैंने लिख लिए enter value greater than zero, कि वो हमारी जो value है, वो greater than zero की value आप enter करो, else, अगर यह condition true नहीं होती, त document.get element by id, तो वो document फे, एक element get करे, by id, id के पर यह, dollar, जो हमने id, एक input field का नाम रखा, यहां पर देखे, जैसे id, हमने जो है, dollar रखा, इसका id, यहां, इसका one, तो इन ही को हमने get करना है, तो dollar की value को get करे, dot value is equal to value number, यह जो value number है, इसको फिल डिवाइड करे, one point, one five eight dot nine three के साथ, यह हमें rate दिया हुए, dot two fixed, और two लगा दिया, इसी तरह, बाकी सारी line भी same additive copy कर लें, ठीक है जी, और फिरफ id की जगा पे id आप change करते जाएं, yen लेक देएं, one लेक देएं, real लेक देएं, और दिनार मैंने लिखा है, ठीक है जी, आपने यही जो id हैं, वो यहां पे देनी है, ठीक है जी, बाकी उनके साथ value dot number के साथ, आपने yen की value, आप लिख सकते हो, तो आप कहीं पे भी लिख लेएं, जावा को कोड आप head के अंदर लिख लेएं, आप head के अंदर लिख लेएं, आप end पे लिख लेएं, तो वो execute हो जाएगा, तो दोस्तों यह था हमारा सबसे पहले HTML को कोड, फिर मैंने आपको यह जावा को कोड बताया, अब मैं आपको यह सारा live करके दिखाता हूँ, कि हम यह सारा कोड कैसे करेंगे, notepad के अंदर और उससे output वाली file हम कैसे generate करेंगे, तो इसके लिए हमने, मैंने जो है, वो notepad ओपन करना है, तो notepad plus plus मैंने install किया हूए, आप लोग भी कर सकते हूँ, वैसे by default जो है, वो notepad होता है, windows के अंदर, वो भी आप चला सकते हूँ, यह notepad ओपन हो गया जी, यहाँ पर मैंने सारा वो जो code है, वो already लिखा हुआ है, तो इसको मैंने file को save करना है, save करने के लिए आप file का नाम लिखेंगे, file का नाम जो है, वो CS101 और AWS IGNME, and the assignment number 3, यह हमारी assignment number 3 है, और end पे आपने dot html, यह dot html ज़रूर लगाना है, अगर आप यह नहीं लगाएंगे तो आपकी जो output वाली file है, वो generate नहीं होगी, mostly students जो हैं, वो यहीं पर गलती करते हैं, कि वो dot htm या dot html बिल्कुल नहीं लगाते हैं, टेक्स्टॉप पे मैंने इसको save किया, जी, save करने के बाद जाके हम देखते हैं, कि हमारे पास यह एक file save हुई है, अब देखें, यहां पर वही आ रहा है, जी currency converter आ गया, उसका मैंने light green color रखा था, इसका pink रखा था और इसका skype blue रखा था, अब यहां पर वो फारी चीज़ें आ रही हैं, हमने यहां पर पाकिस्टान रुबीज के अंदर, for example, मैंने zero लिखता हूँ, अगर मैं इसको convert करता हूँ, तो हमें एक message आ जाता है, enter the value greater than zero, हमें एक value greater than zero enter करें, for example, मैंने यहां पर एक हजार लिख दिया जी, अब मैं अगर इसको convert करता हूँ, तो हमारे पाफ फिक्स, पॉइंट नाइन टू डॉलर बन जाएंगे, तो अगर मैं रिखेट फॉर्म के उपर क्लिक करता हूँ, तो हमारी सारी value reset हो जाती है, और इसी तरह अगर मैं दुबारा यहां पर कोई value लिखता हूँ, जैसे मैंने 50 वार लिखती है, तो वो इसको भी convert कर लेता है, तो दोस्तों, यह है हमारी मतलब assignment, यह उसकी output आ गई, यह उसका code आ गया, और इसी तरह यहां पर मैंने आपको यह सारी जीवें करके भी दिखाई हैं, तो पहले HTML फिर आपको इसकी जो है, JavaScript का code दिखाया है, उसके बाद फिर जो है, मैंने आपको बिल्कुल end के उपर वो live भी करके दिखाया, तक कि किसी को कोई confusion बाकी न रहे, और यह फिर उसकी end पे output आ रही है, जो मैंने आपको अब भी करके दिखाये, तो दोस्तों, यह थी हमारी assignment CS101 की third assignment, और इसी तरह आप मौफिन भाई का channel देखते रहे है, Virtual Student Support Services और मौफिन भाई की website, www.vuff.com देखते रहे है, अगर किसी बचे को कुछ confusion है, तो वो मेरे साथ मेरे WhatsApp नमबर पे भी contact कर सकता है, मेरा WhatsApp नमबर जो है, वो आपको description में दिया हुआ है, Thank you very much दोस्तों, लाहाफिश!